अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Top Smarties drama serial Tum Bin Kesay Jiyen. Zara जो कि अपनी उदासी ख़त्म करने के लिए जॉब करना चाहती है, इसलिए तो अपने बाप से इजाज़त लेती है। तो वहाँ पर शाइस्ता और अदनान साहिब भी बैठे थे। तो अदनान साहिब फट से बोल पड़े, तुम जॉब का सोच रही हो जबकि हम लोग तो यहाँ पर तुम्हारी शादी की बात कर रहे हैं। ज़ारा को बहुत गुस्सा आया, दुख भी हुआ, इसलिए बगैर कुछ कहे कमरे में चली जाती है। मंजूर साहिब बेटी के पीछे फ़ौरन ही कमरे में गए ताकि उससे बात कर सकें। तो ज़ारा रोते हुए कहने लगी, क्या बोझ बन गई हूँ आप पर, और आप इस बोझ को जल्द अज जल्द अपने सर से उतार फेंकना चाहते हैं, वरना तो ज़माना बहुत बातें करेगा ना आपको। तो यहाँ पर मंजूर साहिब बेबसी की आलम में कहने लगे, बेटा ऐसा ही है, जब बेटियाँ घर में बैठी हों तो ज़माना बातें करता है, और एक बाप होने की हैसियत से मुझे फ़िक्र है तुम्हारी, मैं तुम्हें आबाद देखना चाहता हूँ, खुश देखना चाहता हूँ। लेकिन ज़ारा किसी भी तरह अदील को भूलने को तैयार नहीं, वो किसी और को अदील की जगह नहीं देना चाहती। यही बात तो मंजूर साहिब को भी बहुत परेशान कर रही है, क्या हर उनकी बेटी के नसीब में आगे क्या लिखा है। लेकिन ज़ैनी दिन ब दिन ज़ारा से चिढ़ने लगी है। साद जो घर आया तो ज़ैनी उसे इग्नोर करती है, उसके सामने भी नहीं जाती, उससे बात तक नहीं करती। ऐसे में ज़ारा ही साद के लिए चाय बनाकर ले जाती है। अब ज़ैनी को ये बात भी बहुत बुरी लगी। साद के जाने के बाद वो तो ज़ारा पर चिल्ला उठती है, आखिर क्यों करती हो तुम साद की इतनी फ़िक्र, क्या लगता है तुम्हारा, मेरा मंगेतर है ना, मैं उसे चाय पानी पूछूं या ना पूछूं मेरा मसला है, तुम इतनी आगे आगे क्यों होती हो। लेकिन ज़ारा तो सिर्फ दोस्ती निभाती है और फिर साथ ही है जिससे वो खुलकर अपने दुख बयान कर सकती है, जिसके सामने खुलकर वो रो लेती है, वरना ज़ैनी तो उसकी कोई बात नहीं सुनती, उसके दुख में शरीक भी नहीं होती। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए कि ज़ैनी ने ज़ारा से बात नहीं की, तो ज़ारा बहुत परेशान हो जाती है कि आखिर ये मुझसे बात क्यों नहीं करती, इसके दिल में मेरे लिए इतनी बदगुमानी क्यों है। तभी तो वो ज़ैनी से आज दो टोक पूछ ही लेती है, ज़ैनी क्या मसला है, तुम मुझे नज़रअंदाज क्यों करती हो, मैं तुमसे बात भी करना चाहूँ तो तुम मुझसे बात नहीं करती, आखिर मेरा कसूर क्या है, मैंने क्या किया है। तो ज़ैनी दो टोक कह देती है, हाँ मुझे गुस्सा है तुम पर, तुम मेरी खुशियाँ छीनना चाहती हो, तुम जानती हो साद इस घर में आता तो है लेकिन सिर्फ एक इंसान के लिए, और वो एक इंसान मैं नहीं तुम हो, वो तुम्हारे लिए यहाँ पर आता है, हालांकि उसका रिश्ता मुझसे जुड़ा है। क्यों ज़ारा, ऐसा क्यों, तुम उसके आगे पीछे क्यों होती हो, तुम मुझे वक्त क्यों नहीं देती कि मैं उससे बात कर सकूं। अब तो ज़ारा नम आंखों से बहन को देखती रही और कुछ कहेगी भी तो ज़ैनी यकीन नहीं करेगी कि साद सिर्फ उसका दोस्त है, वो तो साद के सामने सिर्फ अपने दिल का बोझ हल्का करती है। लेकिन ज़ैनी नहीं चाहती कि ज़ारा साद से कोई भी बात करे, इवन के उसके सामने भी आए। यही बातें आगे चलकर साद को काफ़ी इरिटेट करेंगी।
क्योंकि साद उस रिश्ते में बंधना नहीं चाहता जिसकी वजह से वो जंजीरों में कैद हो जाए। तभी तो साद को ये मंगनी भी अब बोझ लगने लगेगी, ज़ैनी का साथ बोझ लगने लगेगा, क्योंकि ज़ैनी उसे कभी भी अब अच्छे से बात नहीं करती, उसे बदगुमान रहती है, उस पर शक करती है और साद इस तरह से ज़ैनी के साथ ज़्यादा देर तक इस रिश्ते में नहीं रह सकेगा।